नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आईटेल Mobile का charger repair करने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारे पास छोटा charger है। ये charger हमारा जो होता है वो कीपैड Mobile में प्रयोग किया जाता है। ये हमारा डेड हो गया, आज की इस वीडियो में इस हम repair करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले आपको हम चेक करके दिखा देते हैं कि हमारा भाई charger बिल्कुल डेड है। ठीक, तो यहाँ मैं इसे सप्लाई दे देता हूँ, देखता हूँ किस में लगता है, किस में लग गया। और अभी मैं यहाँ Mobile में लगाता हूँ तो कोई भी इंडिकेशन ये नहीं दे रहा है। तो जैसा कि देख सकते हैं कोई भी इंडिकेशन नहीं दिया, यानी हमारा ये charger डेड है। तो आइए सबसे पहले इसे खोलना। तो खोलने के लिए देखिए यहाँ पे आपको एक स्क्रू तो बाहर यहाँ पे दिख रहा है। देखिए इस तरह से यहाँ पे एक स्क्रू यहाँ बाहर दिख रहा है। इस स्क्रू को खोलने के बाद अभी अगर इसको आप खोलेंगे तो अंदर एक और स्क्रू लगा, साइलेंट स्क्रू जिसको बोलते हैं, वो आपका टूट जाएगा। तो साइलेंट स्क्रू खोलने के लिए आपको देखिए यहाँ पे कोई भी चिप्पी उप्पी अगर लगा हो इस तरह से तो आपको इसे देख लेना होगा। तो इस चिप्पी को यहाँ से, स्टिकर को यहाँ से हटा लीजिए। ठीक, हटाएंगे देखेंगे यहाँ पे फिर एक स्क्रू आपको देखने को मिल जाएगा। अभी स्क्रू हमने खोल दिया, अब ये बड़े आराम से हमारा charger खुल जाएगा। तो जब देखिए हमने खोला, अब खोल के एक बार हम सबसे पहले इसके पीसीबी को देखेंगे ध्यान से कि कोई सामान ऐसा भी हो सकता है जो जलता है और तुरंत हमको दिख जाता है। ठीक है, तो यहाँ देखिए खोलने के बाद हमको जो एक चीज़ डैमेज दिखाई दिया है वो हमारा है ये रजिस्टर। देखिए यहाँ से पूरा ये ख़राब हो चुका है, यानी फट चुका है। ठीक है, ये जल चुका है। अब दोस्तों ऐसा है कि ये हमारा रजिस्टर तो सामने दिख गया, लेकिन अगर कोई और पार्ट हो तो कैसे आप उसको खोजेंगे कि और इसमें और कोई ख़राबी है या नहीं है। तो इसके लिए आपको मल-, आपके पास मल्टीमीटर होना ज़रूरी है। ठीक, तो मल्टीमीटर ले लीजिए और मल्टीमीटर लेके हम इसको बजर मोड में सेट कर लेंगे। देखिए इस तरह से बजर मोड में जहाँ बीप का साउंड देता है वहाँ पे हमको इसको सेट कर लेना होगा। तो ये रजिस्टर तो हमारा ख़राब है, तो देखिए कोई कंटिन्यूटी नहीं देगा, देखिए कोई बीप ना कोई कंटिन्यूटी यहाँ पे ये नहीं देगा। अब इसके बाद यहाँ देखिए एक सप्लाई यहाँ से आपका ये रजिस्टर लगा और यहाँ से इस पॉइंट पे चलाया, ठीक यहाँ पे। और दूसरा जो हमारा पॉइंट है, ये दूसरा पॉइंट डायरेक्ट हमारे एसएमडी डायोड पे लगा हुआ है। ठीक, ये वाला पॉइंट यहाँ गया और ये हमारा डायरेक्ट इसके साथ लगा है। तो ऐसे में सबसे पहला जो चेकिंग यहाँ करना है वो क्या, अपने एसएमडी डायोड की चेकिंग करनी है। तो प्राइमरी साइड में कोई ये रीडिंग नहीं देता है किसी भी साइड से, इसको आपको इस तरह से चेक कर लेना है। ठीक, एक साइड से नहीं रीडिंग दिया, मल्टीमीटर का प्राण हम पलट लेंगे और पलट के फिर से इसको चेक करेंगे। तो कोई रीडिंग नहीं दिया, यानी हमारा प्राइमरी सही है। अब सेकेंडरी में आपको शॉर्टिंग चेक कर लेना है कि कोई शॉर्टिंग तो नहीं बता रहा है। तो उसके लिए यहाँ अपने ऐसे जो डायोड हमारा लगा है ब्रिज रेक्टिफायर, इसी के ऊपर यहाँ आप चेक कर लीजिए। ठीक, एक साइड से यहाँ पे रीडिंग देना चाहिए और एक साइड से रीडिंग नहीं देना चाहिए। तो देखिए हमने यहाँ लगाया, कोई रीडिंग नहीं आया और ठीक इसको हम यहाँ से मल्टीमीटर का प्राड पलट लेंगे तो यहाँ पे रीडिंग आ गया। ठीक, यहाँ पे रीडिंग आने का मतलब ये हुआ कि हमारा इसमें कोई शॉर्टिंग इधर नहीं बता रहा है, कुछ ख़राब है या नहीं ख़राब है ये तो बाद की बात है, लेकिन यहाँ पे कोई शॉर्टिंग नहीं बता रहा है। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, या आप यहाँ डायरेक्ट भी चेक कर सकते हैं या फिर आप रजिस्टर लगा के दूसरा भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसका रजिस्टर यहाँ से ओपन कर देता हूँ। रजिस्टर हमने निकाल दिया। ठीक, अब यहाँ पे चूँकि जल जाता है तो मान तो ख़त्म हो जाता है कि इसका नंबर कितना था ये नहीं पता चल पाता है। तो इस जगह पे अगर आपका फ्यूज फ्यूजेबल रेजिस्टेंस इसको बोलते हैं, तो अगर रजिस्टर आपका ख़राब होता है तो आप इसमें से कोई हंड्रेड ओम से नीचे कोई भी रेजिस्टेंस आप इस पर लगा सकते हैं। तो मेरे पास देखते हैं इस समय कौन सा रेजिस्टेंस बचा हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे पास जो रजिस्टर है वो है वन ओम का। ठीक, यहाँ वन ओम का रेजिस्टेंस बचा हुआ है, इसको एक बार हम चेक कर लेंगे, चूँकि लगता है कहीं पे लगाया गया और ये थोड़ा सा ब्लैक हुआ है। बस इसका बीप चेक कर लेना है कि बीप दे रहा है या नहीं दे रहा है। तो दोस्तों यहाँ ये रजिस्टर जो हमारा है वो बिल्कुल बीप नहीं दे रहा है, यानी ये भी रजिस्टर हमारा ख़राब है। तो दूसरा रजिस्टर मैं खोज लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। दोस्तों हमको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस हमारे पास बचा हुआ मिला है जिसका वैल्यू है 2.2 ओम। ठीक, तो हमने कहा यहाँ 100 ओम के अंदर कोई भी हाफ वाट का रजिस्टर यहाँ पे आप लगा सकते हैं। तो इसमें आपको नंबर बस यही देखना है कि 100 ओम से कम हो, उसके ऊपर भी हल्का फुल्का लगा सकते हैं, लेकिन 100 ओम से कम रखना ठीक होता है। तो आइए फटाफट इसका हम सोल्डरिंग कर लेते हैं। सोल्डरिंग कर दिया, अब जो इसके स्टार लेग है उसको भी कट कर देते हैं। अब यहाँ चेक करने के लिए बाहर से ही हमको दो वायर यहाँ पे जोड़ लेना होगा, क्योंकि अगर और कोई पार्ट इसमें ख़राब होता है तो यहाँ दिख जाएगा कौन सा पार्ट हमारा धुआं दिया या जल रहा है। ठीक, लेकिन पैक कर देने के बाद हमको दिखाई नहीं देगा।
अब इन दोनों पॉइंट पे हमको सप्लाई के लिए एक दो वायर हमने जोड़ लिया, जो कि हमारा यहाँ ये दोनों पॉइंट जो है हमारे इस चार्जर के इस दोनों पॉइंट पे टच होता है। ठीक, यहाँ हमने जोड़ लिया। अब इसको सीरीज में ही हम सप्लाई देंगे। तो हमने सीरीज में सप्लाई दे दिया है और कोई यहाँ पे शॉर्टिंग वगैरह नहीं हुआ, हमारे सीरीज का लैंप भी नहीं जला। तो अब आउटपुट पे जो वोल्टेज हम चेक कर लेते हैं, तो उसके लिए मल्टीमीटर रखेंगे डीसी 20 वोल्ट के रेंज में, और जहाँ से आपका ये चार्जर वाला वायर जाता है, ये इस वायर के ऊपर आपको सप्लाई चेक कर लेना है। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं 5.05 वोल्ट हमको सप्लाई यहाँ पे आउटपुट पे मिल रहा है। तो आपने देखा कि इस चार्जर में मात्र एक रजिस्टर ख़राब होने की वजह से जो है कि हमारा चार्जर पूरी तरह से डेड हो गया था। ठीक है, तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके पास भी कुछ इस तरह का चार्जर हो तो आप उसको खोल के आप repair कर सकते हैं। बस यही है कि आप जब भी इस पर हॉट चेकिंग करें, यानी सप्लाई दे के आप चेकिंग करें, तो विशेष ध्यान रखें कि आप कोई ऐसी जगह ना टच करें जहां पे आपको करंट लग जाए। ठीक, तो मतलब सप्लाई दे के बहुत सावधानी से चेक करें। बाकी हमारा चार्जर बन गया, एक बार हम बांध के इसको अपने मोबाइल में लगा के चेक कर लेते हैं। दोस्तों हमने इसके सारे स्क्रू टाइट कर दिए हैं। उसके बाद इसका स्टिकर भी हम यहाँ पे लगा देंगे। अब स्टिकर लगा देने के बाद एक बार हम अपने बोर्ड में लगाते हैं और कोई मोबाइल लगा के हम इसको चेक कर लेंगे। ठीक, तो यहाँ हमने मोबाइल लिया और ये मोबाइल को हम कनेक्ट कर देते। तो अब देख सकते हैं आप हमारा यहाँ पर जो मोबाइल है वो बिल्कुल कनेक्ट हो चुका है और जो चार्जिंग हमारा वो चल रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आपके पास भी छोटे-मोटे ख़राबी के कारण कोई चार्जर वार्जर अगर फेंके रहते हैं तो आप repair करके फिर से यूज में उसको आप ले सकते हैं। ये कंपनी का चार्जर होता है, थोड़ा बहुत बढ़िया होता है। वीडियो पसंद आया हो तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।